हाय एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल SHADES OF FOOD में। आज हम बनाते हैं Instant Sambhar mix। इसके लिए कढ़ाई के अंदर एक कप Toor Dal, एक बड़ा चम्मच Chana dal लेंगे और इन्हें ड्राई रोस्ट करेंगे। एक बार sambhar mix बनाकर आप तीन से चार महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। अब इसमें दो छोटी चम्मच साबुत धनिया, एक छोटी चम्मच जीरा, पाँच से सात खड़ी लाल मिर्च ऐड करेंगे और दस से पंद्रह Curry Leaves और थोड़ी सी इमली ऐड करेंगे खटाई के लिए। और इन्हें जब तक रोस्ट करेंगे धीमी आंच पर, जब तक दाल का रंग चेंज नहीं हो जाता। रोस्ट होने के बाद में गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसमें छोटा एक चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ से दो चम्मच नमक डालेंगे और एक चम्मच sambhar masala ऐड करेंगे। अगर आपके पास sambhar masala नहीं है तो इस टाइम पे इसमें एक छोटा चम्मच साबुत दाना मेथी और थोड़ा सा कसा हुआ नारियल डाल देंगे तो भी हमारा सांभर मसाले का काम हो जाएगा। अब इसे मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे। अब इसमें Tadka लगाते हैं। उसके लिए एक पैन में थोड़ा सा ऑयल लेंगे और सरसों या राई के दाने डालेंगे और थोड़ा सा हींग डालेंगे। दस से पंद्रह Curry Leaves और दो साबुत लाल मिर्च के टुकड़े करके और थोड़ी सी पिसी हुई लाल मिर्च डालेंगे और इसका Tadka लगाएंगे। बहुत ही बढ़िया कलर आया और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है सांभर प्रीमिक्स की। अब जब भी आपको सांभर बनाना हो तो एक प्रेशर कुकर के अंदर थोड़ा सा ऑयल लेंगे, उसमें ऑनियन सौटे करेंगे और अपनी पसंद की वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। बड़े डेढ़ से दो चम्मच सांभर प्रीमिक्स ऐड करेंगे और आवश्यकता अनुसार पानी डालेंगे। तीन से चार विसिल लगाएंगे, हमारा सांभर बनकर तैयार हो जाएगा। इतना सांभर परिवार के चार सदस्यों के लिए काफ़ी रहता है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए एक बार सांभर प्रीमिक्स बनाकर। एक बार बनाने के बाद में आप इसे तीन से चार महीने तक स्टोर कर सकते हैं। और अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं और फटाफट से आपके पास टाइम नहीं है तो ये बनाकर ले जाइए और फटाफट से सांभर बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए सांभर बन चुका है, बहुत ही बढ़िया कलर आया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब आप जब भी साउथ इंडियन फूड बनाएं, इडली, डोसा, उत्तपम या राइस, उसके साथ इस सांभर को परोस सकते हैं। आज मैं इडली के साथ सांभर परोस रही हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक, कमेंट और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Thanks for watching.